आज हम बात कर रहे हैं कि शनी से संबंधित जब आप दान करने जा रहे हैं तो किन बातों का ख्याल अवश्य रखें पंडी जी शनी से संबंधित दान किन लोगों को नहीं करना चाहिए अब ये जानते हैं कि किन लोगों को शनी का दान नहीं करना चाहिए हर व्यक्ति शनी का दान नहीं कर सकता ऐसा नहीं है कि आपके मन में आया और आपने शनी का दान शुरू कर दिया शनी के लिए दान कौन से लोग नहीं करेंगे जिनकी कुंडलियों में शनी लाभकारी हो फाइदा पहुँचाने की स्थिती में हो ऐसे लोग शनी संबंधी दान नहीं करेंगे जिन लोगों का जीवन शनी पर निर्भर करता हो यानि लोहे का काम करते हों मशीनिनी का काम करते हों प्रॉपरिटी का काम करते हों ऐसे लोग भी शनी की वस्तुमों का दान नहीं करेंगे जो लोग लोहे, कोईले, पेट्रोल या काली चीजों का व्यापार करते हो या उनका काम करते हो ऐसे लोगों को भी शनी संबंधित वस्तुवों का दान नहीं करना चाहिए व्रिशब, कन्या, तुला, मकर और कुम्ब लगन, राशी नहीं व्रिशब लगन, कन्या लगन, तुला लगन, मकर लगन और कुम्ब लगन, इन लगन वालों को शनी का दान नहीं करना चाहिए क्योंकि इनके लिए शनी लाबकारी ग्रह है और अगर आपने अपने लाबकारी ग्रह का ही दान कर दिया तो जीवन में बचेगा क्या किसी दबाव में आके किसी प्रेशर में आके बिना मन के आपका मन नहीं कर रहा है तो बिना मन के भी शनी का दान मत करिएगा कि पंडित जी ने कहा है तो हम प्रेशर में आ गए दर के मारे दान कर रहे हैं नहीं श्रद्धा से दूसरे की सहायता के भाव से दूसरे को मदद पहुंचाने के लिए अगर आप शनी का दान करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा आज हम बात कर रहे हैं कि कैसे शनी से संबंदित पीड़ा से आप छुटकारा पा सकते हैं छोटी छोटी बातों का ध्यान रखे पंडिजी शनी से संबंदित दान करने के नियम क्या है किन बातों का विशेश ध्यान रखना चाहिए अब आप समझ गए कि किन लोगों को शनी का दान करना है और किन लोगों को शनी का दान नहीं करना है अब यह जानिये कि जब आप शनी के लिए दान करने जा रहे हैं तो किस नियम का पालन करेंगे शनी की जो वस्तुवें हैं काला चना है काला तिल है काले कपड़े हैं जो भी हो ये सूरियास्त के बाद अगर आप दान करें तो ज़्यादा बेहतर होगा और दान अच्छी वस्तुवों का करें अपने पहनते हैं बढ़िया कपड़े और दान करने घटिया कपड़ों का तो ऐसा दान लाबकारी नहीं होगा जिस स्तर के कपड़े पहनते हैं जिस स्तर की चीजें इस्तेमाल करते हैं उसी स्तर की वस्तूों का दान करियेगा पहले दान की वस्तू को सामने रख करके शनी मंत्र का जब करियेगा आपको काले कपड़े दान करने हैं तो अपने सामने रखके पूजा स्थान पे बैठ जाईए पहले शनी मंत्र पढ़ लीजिए ओम शंग शनेशराय नमहां इस मंत्र का दान कर लीजिए इसके बाद शनी देव से प्राथना करते हुए तब आप किसी निर्धन व्यक्ति को शनी की वस्तुमों का दान कर दीजिएगा अगर आप ऐसा करते हैं सही तरीके से पात्र व्यक्ति को जिसको वास्तों में जरूरत है अगर आप उसको दान करते हैं तो शनी का दान करने के साथ ही आपकी जो पीड़ा है जो दिक्कत है वो दिक्कत दूर हो जाएगी एस्ट्र तक एप और चुटकी में जुड़िये इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से